नमस्कार, आइए विंटर स्पेशल में आज बनाते हैं आलू मटर की स्वादिष्ट सब्जी। ये सब्जी खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ बड़ी ही आसानी से बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए देखते हैं ये स्वादिष्ट आलू मटर की सब्जी बनाई कैसे जाती है। इसके लिए दो बड़े आलू वज़न में लगभग आधा किलो हैं, उबालकर छीलकर मोटा मोटा फोड़ लीजिए। साथ में आधा किलो मटर छीलकर दाने निकाल लीजिए। तीन मीडियम साइज़ के लाल टमाटर, तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक मुट्ठी हरा धनिया साफ धोकर ले लीजिए। अदरक को छील लीजिए और अदरक, मिर्च, टमाटर को बारीक काटकर मिक्सी में पीसकर पेस्ट बना लीजिए। हरे धनिए को बारीक काट लीजिए। मसालों में एक एक चम्मच नमक, मिर्च, हल्दी और धनिया ले लीजिए। सब्जी को अच्छा कलर देने के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ले लीजिए। तड़के के लिए एक चम्मच जीरा और चौथाई छोटी चम्मच हींग ले लीजिए। कुकर में दो टेबलस्पून तेल गरम कीजिए और हींग जीरा डालकर क्रेकल होने दीजिए। जीरा क्रेकल होने पर टमाटर, अदरक, मिर्ची का पेस्ट डाल दीजिए और लगातार चलाते रहिए। सभी मसाले डाल दीजिए, साथ में कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल दीजिए और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए मसाले को भून लीजिए। देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब मटर डाल दीजिए, साथ में उबले हुए आलू डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए। दो कटोरी पानी डाल दीजिए और अच्छे से मिला लीजिए। कुकर का ढक्कन लगा दीजिए और तेज़ फ्लेम पर एक सीटी आने तक पकने दीजिए। देखिए कुकर की प्रेशर निकल चुकी है। कुकर का ढक्कन खोलिए, देखिए सब्जी बन गई है। आधा चम्मच गरम मसाला और कटा हुआ हरा धनिया मिला दीजिए। लीजिए आलू मटर की रसेदार सब्जी बनकर तैयार है। तैयार सब्जी को डोंगे में निकाल लीजिए और हरे धनिए से गार्निश कीजिए। लीजिए स्वादिष्ट आलू मटर की रसेदार सब्जी बनकर तैयार है। गर्मा गर्म पूड़ी, पराठे और चपाती के साथ खाने का आनंद उठाइए। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।